जय हिंद, स्वागत है आप सभी का हमारे अपने यूट्यूब चैनल soldiersarmytayari पर। तो शाम के सात बज रहे हैं और मैं आ चुका हूं आपके बीच हमारी आज की इंडियन आर्मी की ओरिजिनल प्रीवियस ईयर पेपर की क्लास को लेकर। आज जो हम सब पेपर करेंगे सोल्जर ट्रेड्समैन का, जो कि आपका एएमसी सेंटर लखनऊ का बिल्कुल ओरिजिनल पेपर रहेगा आपका 28 फरवरी 2021 का जो है आर्मी का ओरिजिनल पेपर ये आप सबका रहेगा। सभी लोग पूरा पेपर का टेस्ट लगाएंगे, सभी अपना बनाकर देखेंगे कैसा जा रहा है, कितना बना कितना बना पा रहे हो, कैसा स्कोर रहा है आप सबका। देखो इंडियन आर्मी का प्रीवियस ईयर करने का आपको सबसे बेहतरीन फायदा तो यही मिलता है कि आपको पता चल जाता है कि किस किस टॉपिक से इंडियन आर्मी क्लास करती है, उस उस टॉपिक को पढ़ लो और अपना सिलेक्शन ले लो। सबसे बेहतरीन तरीका तो यही है। तो इसीलिए सभी जो है क्लास को एंड तक अटेंड करेंगे। क्लास को शुरू करने शुरू कर रहे हैं तो जल्दी सभी शेयर कर देंगे अपने और फ्रेंड्स के साथ, ताकि सभी फ्रेंड्स पेपर को बना पाएँ, वो लोग भी इंडियन आर्मी के पैटर्न को समझ पाएँ। उसके साथ साथ सभी क्लास क्वेश्चन को लाइक करेंगे, क्योंकि देखिए मेहनत आपके लिए की जा रही है, आप सब लाइक करते हो तभी जाके हमें अप्रिसिएशन मिलते हैं, जिससे हम आपके लिए और भी अच्छी काम कर पाते हैं। और जो अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है वो सभी सब्सक्राइब करके जल्दी से बेल आइकन को ऑल पे सेट करेंगे, ताकि जितनी भी क्लासेज होती हैं उसकी जानकारी आपको सबसे पहले मिल पाए। तो चलिए शुरुआत करेंगे क्वेश्चन नंबर वन के साथ। शुरू करने से पहले सभी क्लासेज की रूटीन जान लो। रोज दोपहर एक बजे इंडियन आर्मी का जीके जीएस का टॉपिक वाइज क्लास लेकर आ रहा हूँ और बहुत इंपॉर्टेंट एक क्लास चल रही है, सभी जरूर अटेंड करें एक बजे की क्लास। और रोज शाम सात बजे जो है आपका देखो इंडियन आर्मी का ओरिजिनल प्रीवियस ईयर पेपर आपको बनवाया जा रहा है, तो एक बजे और शाम सात बजे आप सभी जरूर से जरूर ज्वाइन करिए। तो चलिए शुरुआत करेंगे क्वेश्चन नंबर वन के साथ। सेक्शन ए है देखो आपका general knowledge, question number one to fifteen, सामान्य ज्ञान प्रश्न क्रमांक एक से पंद्रह तक। क्या दिया देखो, who was the second president of India, Bharat के दूसरे राष्ट्रपति कौन थे? डॉक्टर जाकिर हुसैन या फिर डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद या वीवी गिरी या फिर डॉक्टर राधाकृष्णन। निम्नलिखित में से भारत के दूसरे राष्ट्रपति कौन हुए? क्या होगा आंसर? सभी लोग करेंगे और बिल्कुल सही बताएंगे। चलिए कोई भी गलती मत कीजिएगा, बिल्कुल सही बताना है, सभी को करना है। तो भारत के जो दूसरे राष्ट्रपति हैं ये कौन थे? तो ये हैं देखो डॉक्टर सर्वपल्ली राधाकृष्णन जी। क्या हो गया राइट आंसर? तो ऑप्शन डी। ठीक है, ये तो दूसरे राष्ट्रपति हैं, पर याद रखिएगा ये जो है प्रथम उपराष्ट्रपति भी हुए थे। ठीक है, ये दूसरे राष्ट्रपति हो गए और प्रथम उपराष्ट्रपति भी थे, तो सबको जरूर ध्यान में रखेंगे। और डॉक्टर जाकिर हुसैन जो है ये याद रखना प्रथम मुस्लिम राष्ट्रपति थे। ठीक है, पूछा जाता है कि प्रथम मुस्लिम राष्ट्रपति कौन थे, तो प्रथम मुस्लिम राष्ट्रपति जी हैं डॉक्टर जाकिर हुसैन थे। ठीक है, चलिए, और ये फर्स्ट प्रेसिडेंट थे जो डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद दिए हुए हैं, ये याद रखेंगे। ये सबको ये कौन थे? तो ये प्रथम राष्ट्रपति थे। और इस क्वेश्चन का आंसर क्या है? तो वो है ऑप्शन डी। बहुत चीजें नहीं क्लियर हो गई यहाँ पे। चलिए अगला सवाल देखेंगे जो कि देखो, how many players play on a team in hockey match, एक हॉकी मैच में कितने खिलाड़ी होते हैं? नौ, दस, ग्यारह या फिर बारह। एक जो हॉकी टीम है उसमें कुल कितने खिलाड़ी होते हैं? क्या होगा आंसर? सभी लोग करेंगे और बिल्कुल सही बताएंगे यहाँ पे। तो एक हॉकी टीम जो है इसमें देखो कुल ग्यारह खिलाड़ी होते हैं। क्या हो गया आंसर? तो ऑप्शन सी। ठीक है, हॉकी में भी ग्यारह होते हैं, इसके साथ साथ याद रखना फुटबॉल का जो गेम है इसमें भी ग्यारह खिलाड़ी होते हैं, एंड आपका जो क्रिकेट का खेल है इसमें भी आपके ग्यारह खिलाड़ी होते हैं। ठीक है, किस किस में होगा? तो हॉकी में, फुटबॉल और क्रिकेट में इन सभी में टोटल ग्यारह खिलाड़ी ही होते हैं, ठीक है। चलिए अगले सवाल पे बढ़ेंगे। तीन नंबर सवाल आपका दिया हुआ है, देखो कि the world's highest mountain is in, विश्व की सबसे ऊंची चोटी है में है, नेपाल में है, पाकिस्तान में है, म्यांमार में है या फिर भारत में है। चलिए आप सबको आंसर करना और बताना है कि विश्व की जो सबसे ऊंची चोटी है यह किस देश में है, कहाँ पे स्थित है। तो सबसे पहले तो विश्व की सबसे ऊंची चोटी कौन सी है ये जान लो। तो विश्व की सबसे ऊंची चोटी जो है वो है देखो आपकी माउंट एवरेस्ट, ये तो लगभग सबको जान रहे हैं, माउंट एवरेस्ट है, ठीक है। अब माउंट एवरेस्ट किस देश में है, तो यह देखो आपका स्थित है नेपाल में। हो गया सभी का, मुझे लगता है सभी की सही गई होगी, बिल्कुल। क्या हो गया आंसर, तो ऑप्शन ए नेपाल। अब देखो माउंट एवरेस्ट नेपाल में है, नेपाल में जो है माउंट एवरेस्ट को सागर माथा बोलते हैं, सबको जरूर याद रखना। नेपाल में जो है माउंट एवरेस्ट को सागर माथा के नाम से जाना जाता है। क्या बोलते हैं नेपाल में, तो सागर माथा बोलते हैं। हो गया सभी का। चलिए अगला सवाल देखेंगे। चार नंबर सवाल आपको यहाँ पे दिया गया है, ये है देखो कि which one of the following medical system originated in India, निम्नलिखित में से कौन सी चिकित्सा प्रणाली भारत में उत्पन्न हुई, यूनानी चिकित्सा, आयुर्वेद, समाज चिकित्सा या फिर एलोपैथी। निम्नलिखित में से कौन सी ऐसी चिकित्सा प्रणाली है जो कि भारत में उत्पन्न हुई है। क्या होगा राइट आंसर, सभी को करना और बिल्कुल सही बताना है, कोई भी गलती नहीं करेगा। तो भारत में उत्पन्न जो चिकित्सा प्रणाली है वो है देखो आयुर्वेदा। क्या हो गया राइट आंसर, तो ऑप्शन बी हो गया सभी का। चलो अगले सवाल पे बढ़ेंगे। आयुर्वेद की रचना किसने की थी ये भी जान लेना, तो पतंजलि के द्वारा की गई थी, ठीक है। आयुर्वेद की शुरुआत भारत में किसने की है, जो भारत में उत्पन्न हुई आयुर्वेद उसकी शुरुआत किसके द्वारा की गई, तो ये की गई देखो पतंजलि के द्वारा, ठीक है। याद रखेंगे आयुर्वेद हमने दिया है, भारत ने दिया है, और किसके द्वारा दिया गया, तो पतंजलि जी के द्वारा दिया गया है। सबको नोट जरूर करते चलना जो भी नोट करवा रहा हूँ। चलो अगला सवाल है आपका कि in which year India becomes republic, Bharat किस साल में गणतंत्र बना, उन्नीस सौ अड़तालीस, उन्नीस सौ पचास, उन्नीस सौ सैंतालीस या फिर उन्नीस सौ पैंसठ। निम्नलिखित में से कौन सा कब जो है भारत गणतंत्र बना है, किस साल में जो है भारत गणतंत्र स्थापित हुआ है। क्या होगा राइट आंसर, सभी लोग करेंगे और बिल्कुल सही बताएंगे। तो भारत जो है गणतंत्र बना है देखो उन्नीस सौ पचास में। क्या हो गया राइट आंसर, तो ऑप्शन बी, ठीक है, उन्नीस सौ पचास में भारत गणतंत्र बना। अब यही पूछता है कि भारत स्वतंत्र कब हुआ, तो याद रखना उन्नीस सौ सैंतालीस में हुआ, ठीक है। पंद्रह अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस को भारत स्वतंत्र हुआ था। अगर स्वतंत्र पूछेगा तो उन्नीस सौ सैंतालीस सही हो जाएगा, और अगर गणतंत्र पूछेगा तो वो उन्नीस सौ पचास हो जाएगा, ठीक है, छब्बीस जनवरी उन्नीस सौ पचास। चलिए अगला सवाल देखेंगे। छह नंबर सवाल है आपका कि what is the length of pitch of cricket pitch, pitch की लंबाई कितनी होती है, बाईस गज, इक्कीस गज, बाईस मीटर या इक्कीस मीटर। अब मुझे उम्मीद है कि आप सब सही करने वाले हो, कोई भी जो इसमें गलत नहीं करेगा, सभी की बिल्कुल सही जाने चाहिए, एक का भी मिस्टेक नहीं होना चाहिए। जितने अटेंड कर रहे हो क्लास सभी के सभी बिल्कुल सही करोगे। तो चलो बताओ जल्दी से क्या होगा यहाँ पे। तो पिच की जो लंबाई है यह देखो कितनी होती है, तो ये बाईस गज की होती है। क्या हो गया राइट आंसर, तो ऑप्शन ए बाईस गज, ठीक है। चलिए अगले सवाल पे बढ़ेंगे। सात नंबर सवाल दिया हुआ है देखो कि Indian military academy was established in which year, भारतीय सेना अकादमी की स्थापना किस वर्ष में हुई थी, उन्नीस सौ बाईस, उन्नीस सौ बयालीस, उन्नीस सौ ग्यारह या फिर उन्नीस सौ बत्तीस। निम्नलिखित में से जो भारतीय सैन्य अकादमी है, जो I M A है, जो इंडियन मिलिट्री एकेडमी है, वह कब स्थापित हुआ था। याद रखना इसी को कभी कभार आपको I M A भी लिख कर दे देगा, इंडियन मिलिट्री एकेडमी।
यहीं से जो है भारतीय सेना के अफसर बनते हैं इंडियन आर्मी के। क्या होगा आंसर? तो भारतीय सैन्य अकादमी आईएमए जो है यह देखो 1932 में स्थापित हुआ है। क्या हो गया राइट आंसर? तो ऑप्शन डी हो गया सभी का। चलिए अगले सवाल पे बढ़ेंगे। आठ नंबर सवाल दिया हुआ है देखो कि Wright brothers are are regarded as the inventor of the, Wright बंधुओं को की खोज के लिए जाना जाता है? गर्म हवा से भरा गुब्बारा, साइकिल, रबर टायर या फिर हवाई जहाज। निम्नलिखित में से जो राइट बंधु हैं उनको किसकी खोज के लिए जाना जाता है? क्या होगा राइट आंसर? सभी को करना और बिल्कुल सही बताना है, बताइए जल्दी से। तो जो राइट बंधु हैं इन्हें देखो जाना जाता है किसके खोज के लिए? तो हवाई जहाज के खोज के लिए। क्या हो गया राइट आंसर? तो ऑप्शन डी। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे। नौ नंबर सवाल दिया हुआ है देखो आपका यहाँ पे कि the famous Loktak lake is located in, प्रसिद्ध लोकटक झील में स्थित है। उखरुल मणिपुर में, तमेंगलोंग मणिपुर में, थौबाल मणिपुर में या फिर मोइरंग मणिपुर में। देखो एक चीज तो सबको जानते हैं कि जो लोकटक झील है यह स्थित है मणिपुर में, ये सबको पता है मणिपुर में ही लोकटक झील है। पर पूछा क्या है ना कि लोकटक झील निम्नलिखित में से कहाँ पे, मणिपुर के किस शहर में जो है आपका, मणिपुर के किस जिले में जो है आपका लोकटक झील स्थित है। क्या होगा राइट आंसर? सभी लोग करेंगे और बिल्कुल सही बताएंगे। तो जो प्रसिद्ध लोकटक झील है यह देखो आपका स्थित है मोइरंग मणिपुर में। जिन्होंने भी आंसर किया है आप में से डी को, उन्होंने बिल्कुल सही बताया, बहुत अच्छे। चलिए अगले सवाल पे बढ़ेंगे। दस नंबर सवाल जो कि आपका दिया हुआ है देखो कि which city is known as pink city, गुलाबी शहर किस जगह पर है? दिल्ली, आगरा, मुंबई या जयपुर। चलो अभी तो लगभग सबका सही जाएगा ना, कोई भी गलती नहीं करना। दस नंबर क्वेश्चन का सभी को जो है आंसर बिल्कुल सही बताना है, किसी से भी मिस्टेक नहीं होनी चाहिए। सभी लोग आंसर करेंगे और जल्दी से आंसर करेंगे और बिल्कुल सही आंसर करेंगे। तो जो गुलाबी शहर है यह देखो स्थित है जयपुर में। क्या हो गया राइट आंसर? तो ऑप्शन डी हो गया सभी का। चलिए अगले सवाल पे बढ़ेंगे। ग्यारह नंबर सवाल देखो आपका यहाँ पे क्या दिया हुआ है कि state has the largest number of Lok Sabha seats, Lok Sabha में सबसे अधिक सीट राज्य से है, तमिलनाडु, बिहार, दिल्ली या फिर उत्तर प्रदेश। निम्नलिखित में से वह कौन सा राज्य है जिसकी लोकसभा में सबसे अधिक सीटें हैं? बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और मैंने लगभग सभी को करवाया हुआ है, तो चलो जल्दी से आंसर करेंगे और सभी लोग बताएंगे। तो लोकसभा में सबसे अधिक सीट किस राज्य की है? तो वो है देखो आपकी यूपी, उत्तर प्रदेश। ठीक है, याद रखेंगे सबको कि लोकसभा में भी एंड आपकी राज्यसभा में भी, चाहे लोकसभा का पूछे चाहे राज्यसभा का पूछे, सबसे अधिक सीट किसके पास है? तो यूपी के पास ही है। ठीक है, चलो अगले सवाल को देखेंगे। बारह नंबर सवाल दिया हुआ है देखो आपका कि the headquarter of border security force in India is located at, सीमा सुरक्षा बल का मुख्यालय में स्थित है, नई दिल्ली, मुंबई, कोलकाता या फिर चेन्नई। निम्नलिखित में से जो सीमा सुरक्षा बल, सीमा सुरक्षा बल का मतलब क्या होता है? तो बीएसएफ, बीएसएफ का मुख्यालय जो है कहां पर स्थित है? क्या होगा राइट आंसर? सभी को करना है और बिल्कुल सही बताना है। चलिए जल्दी से आंसर करेंगे और सभी लोग बताएंगे, कोई गलती नहीं करेगा। तो जो बीएसएफ का मुख्यालय है यह देखो स्थित है नई दिल्ली में, कहां पे है? तो ऑप्शन ए। ठीक है, पूछा जाता है कि बीएसएफ की स्थापना कब हुई, तो याद रखोगे उन्नीस सौ पैंसठ में हुई है। क्या हो जाएगा राइट आंसर? तो उन्नीस सौ पैंसठ में हुई है, कहां पे है? तो नई दिल्ली में हेडक्वार्टर। ठीक है, चलिए अगले सवाल पे बढ़ेंगे। तेरह नंबर सवाल दिया हुआ है देखो यहाँ पे आपका कि when did Indian currency get a symbol of rupee, भारतीय मुद्रा को रूपी का चिन्ह कब प्राप्त हुआ? पंद्रह जुलाई उन्नीस सौ, पंद्रह जुलाई दो सौ, दो हज़ार तेरह, चौदह फरवरी दो हज़ार सोलह।
15 जुलाई 2010 या फिर 15 जून 2012। निम्नलिखित में से जो भारतीय रुपया है, भारतीय मुद्रा है, उसको रूपी का चिन्ह, ये वाला जो चिन्ह है रूपी का, यह कब मिला था? क्या होगा राइट आंसर? सभी लोग बताएंगे और बिल्कुल सही बताएंगे, कोई भी गलती नहीं करेगा। तो भारतीय मुद्रा को जो रूपी का चिन्ह है यह देखो मिला है 15 जुलाई 2010 में। क्या हो गया राइट आंसर? तो ऑप्शन सी हो गया सभी का। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे। अगला सवाल जो कि है आपका देखो कि Nathula is the is a place where India China border trade has been resumed after 44 years, it is located in which Indian state? Nathula वह स्थान है जहां पर भारतीय सीमा पर 44 वर्ष बाद पुनः व्यापार शुरू हुआ है। यह भारत के कौन से राज्य में स्थित है? सिक्किम, हिमाचल, अरुणाचल प्रदेश या फिर मणिपुर। देखो नाथुला क्या है ना, नाथुला एक दर्रा के रूप में जाना जाता है और मैंने ये करवाया हुआ है कि नाथुला दर्रा कहाँ पर है। एक बजे की क्लास में मैंने ये पढ़ाया हुआ है, जो भी टॉपिक वाइज क्लास चल रही है उसमें मैंने दर्रों वाला टॉपिक करवाया था, उसमें मैंने सबको क्लियर करवा दिया था। तो बताओ जल्दी से क्या होगा कि नाथुला दर्रा या नाथुला नामक स्थान जो है वह किस राज्य में है। सभी को सही करना है, कोई भी मिस्टेक नहीं करेंगे। तो जो नाथुला दर्रा है यह देखो स्थित है सिक्किम में। क्या हो गया राइट आंसर? तो ऑप्शन ए। जिन्होंने भी ए को बताया उन्होंने बिल्कुल अच्छा आंसर दिया है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे। 15 नंबर सवाल है आपको, जीके का लास्ट क्वेश्चन है कि which of the of these rocks is composed of shell and skeleton of marine organism. निम्नलिखित में से कौन सी चट्टान समुद्री जीवधारियों के कंकाल से मिलकर बना है? सेल, पत्थर का कोयला, चूना पत्थर या फिर क्वार्ट्ज। निम्नलिखित में से कौन सा ऐसा चट्टान है जो कि आपका समुद्री जीवधारियों के कंकाल से मिलकर बना है? चलो जीके का लास्ट क्वेश्चन है और सभी लोग बिल्कुल सही बताएंगे। थोड़ा सा कंफ्यूजिंग क्वेश्चन है, मैं समझ रहा हूँ, थोड़ा सा टफ है, पर सभी को सही करना है। सभी बिल्कुल सही बताएंगे क्योंकि अब देखो एग्जाम होने वाली है और अभी आपकी मेन तैयारी चल रही है। अब अगर इसमें गलत करो तो बहुत बुरी बात है, आप पिछले एक साल से पढ़ाई कर रहे हो। बताओ जल्दी से क्या होगा। तो देखो समुद्री जीवधारियों से के कंकाल से मिलकर बना जो चट्टान है वो है आपका चूना पत्थर। क्या हो गया राइट आंसर? तो ऑप्शन सी हो गया सभी का। चलिए जीके के 15 क्वेश्चन हो चुके हैं। अब देखो सेक्शन बी में जो है ना आपका रीजनिंग होता है, ठीक है। तो रीजनिंग तो अभी यहाँ पे बनवा नहीं पाऊंगा क्योंकि इस पर समझ में नहीं आएगा आप सबको, पर देख लो खुद से बनाने की जरूर कोशिश करना, ठीक है। चलो मैं एक एक करके ऊपर लेके जा रहा हूँ ताकि सबको आसानी से बना पाओगे। बाद में जब क्लास एंड हो जाएगी तो पीछे करना क्लास को और यहाँ से आकर बना लेना, ठीक है। चलो तो धीरे धीरे मैं आगे लेके जा रहा हूँ। साइंस पे चलते हैं। साइंस का जो क्वेश्चन नंबर 1 है, ठीक है, देखो यहाँ पे सेक्शन सी है, general science question number 21 to 35, सामान्य विज्ञान प्रश्न क्रमांक 21 से 35 तक। क्या दिया है देखो कि increase in humidity in the air causes in speed of sound. हवा में आर्द्रता नमी के बढ़ने से ध्वनि की गति अपरिवर्तित रहती है, घटती है, बढ़ती है या फिर उतार चढ़ाव होता है। बताना है कि जो आपकी हवा है, हवा में आर्द्रता के बढ़ने पर, नमी के बढ़ने पर हवा की गति के साथ क्या होता है। चलिए सबको आंसर करेंगे और बिल्कुल सही बताएंगे। जिन्हें भी अभी तक भी क्लास को लाइक नहीं किया है जल्दी से लाइक कर दो, उसके साथ साथ सभी शेयर जरूर कर देना अपने और फ्रेंड्स के साथ। और जिन्होंने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया वो सभी जल्दी से सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑल पे सेट करेंगे। तो हवा में आर्द्रता और नमी के बढ़ने से ध्वनि की जो गति है वो भी देखो बढ़ती है। क्या हो गया राइट आंसर? तो ऑप्शन सी बढ़ती है, ठीक है। हो गया सभी का यहाँ पे। चलिए अगले सवाल पे बढ़ेंगे, नेक्स्ट क्वेश्चन पे, जो कि आपका यहाँ पे देखो बाईस नंबर सवाल है कि liver plays a role in synthesis of, liver के संश्लेषण में मदद करता है वसा, सभी, प्रोटीन या फिर कार्बोहाइड्रेट। निम्नलिखित में से जो लीवर है वह किसके संश्लेषण, किसके पाचन में मदद करता है? क्या होगा राइट आंसर? सभी लोग करेंगे और बिल्कुल सही बताएंगे, गलती कोई भी नहीं करेंगे। चलिए बताइए जल्दी से क्या होगा यहाँ पे, सभी को करना है। तो लीवर जो है ना देखो वह सभी के पाचन में मदद करता है, ठीक है। ये वसा के भी पाचन में मदद करता है, प्रोटीन के भी और कार्बोहाइड्रेट के भी। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, तेईस नंबर सवाल आपका दिया हुआ है देखो कि write chemical name of H two C O three. H two C O three का रासायनिक नाम लिखो। फॉस्फोरिक एसिड, इनमें से कोई नहीं, कार्बनिक एसिड या फिर आपको बताना है सल्फ्यूरिक एसिड। निम्नलिखित में से जो एच टू सी ओ थ्री है इसका आप सबको जो है यहाँ पे बताना है का रासायनिक नाम क्या होगा। बिल्कुल सही बताएंगे सभी लोग, कोई भी गलती नहीं करेगा। बताओ जल्दी से क्या होगा, मैंने पढ़ा रखा है, मैंने पढ़ा रखा है, सबको आंसर बिल्कुल सही करना है। चलिए बताएंगे सभी लोग क्या होगा यहाँ पे। तो एच टू सी ओ थ्री ये जो रासायनिक नाम है ना, ये है देखो कार्बनिक एसिड का। क्या हो गया राइट आंसर? तो ऑप्शन सी कार्बनिक एसिड। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, चौबीस नंबर सवाल यहाँ पे आपको दिया हुआ है देखो कि reactions in which energy is absorbed are known as reaction. जिस अभिक्रिया में ऊर्जा अवशोषित होती है उन्हीं अभिक्रियाओं को कहते हैं संयोजन अभिक्रिया, ऊष्माशोषी अभिक्रिया, ऊष्माक्षेपी अभिक्रिया या फिर इनमें से कोई नहीं। बताना है कि जिस अभिक्रिया में जो है ऊर्जा का अवशोषण होता है उस अभिक्रिया को क्या बोला जाता है। बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है, ये आपने टेंथ क्लास में पढ़ा है अपना तीन number chapter metal and non metal, अगर आपने एनसीईआरटी बुक पढ़ा होगा तो उसमें जो है आप सबको पढ़ना था रासायनिक अभिक्रिया वाले में, ठीक है, एक नंबर चैप्टर में पढ़ना था। चलो बताओ क्या होगा यहाँ पे, बताना है सबको कि जिस अभिक्रिया से जो है ऊर्जा अवशोषित होती है उसको क्या बोलते हैं। तो वह जो अभिक्रिया है उसका देखो कहना है ऊष्माशोषी, ठीक है, ये जो आपने रासायनिक अभिक्रिया वाले चैप्टर में पढ़ा होगा एक नंबर में। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे जो कि है आपका देखो यहाँ पे यह दिया हुआ है क्वेश्चन है आपका कि which of the following is example of renewable source of energy. निम्नलिखित में से कौन सा ऊर्जा के नवीकरणीय स्रोत का उदाहरण है? सौर ऊर्जा, पेड़, कोयला या फिर पेट्रोलियम। बताना है कि निम्नलिखित में से कौन सा ऊर्जा है जो कि नवीकरणीय स्रोत का उदाहरण है। नवीकरणीय स्रोत मतलब क्या है कि जिसको वापस उत्पन्न कर सकते हैं, तो इनमें से कौन सा ऐसा है जिसको वापस उत्पन्न कर सकते हो बताओ, जो कि ऊर्जा नवीकरणीय स्रोत का उदाहरण है। चलिए बताएंगे सभी लोग, जो आप खुद से उत्पन्न कर सकते हो दोबारा उसी को वापस विकसित कर सकते हैं। तो वह जो है ना देखो है आपका सौर ऊर्जा, ठीक है, जो कि नवीकरणीय ऊर्जा का स्रोत है। कुछ लोग बोलोगे कि पेड़ भी तो है, पर पेड़ को काटने के बाद अगर उसको जड़ से हटा दो तो वापस वही वाला तो नहीं ना शुरू हो जाएगा, वही तो वही आपका नवकरण उसका नहीं किया जा सकता है। लेकिन जो सौर ऊर्जा है इसको आप यूज भी कर सकते हैं और फिर वापस यूज कर सकते हैं, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, अगला सवाल जो कि आपका छब्बीस नंबर यहाँ पे दिया हुआ है देखो कि is known as cooking gas, को खाना बनाने वाली गैस कहते हैं, एलपीजी को, एचपीजी को, ऑक्सीजन को या फिर इनमें से कोई नहीं। निम्नलिखित में से कौन है जिसे खाना बनाने वाली गैस भी बोलते हैं, जिसको कुकिंग गैस भी बोला जाता है। चलिए सभी लोग करेंगे और बिल्कुल सही और बिल्कुल जल्दी से बताएंगे। चलिए बताइए क्या होगा। तो देखो खाना बनाने वाली जो गैस है ना उसको एलपीजी बोलते हैं, लिक्विफाइड पेट्रोलियम गैस एलपीजी बोला जाता है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे। अगला सवाल जो कि है आपका यहाँ पे देखो सत्ताईस नंबर सवाल है आपका कि a moving bus while taking a sharp turn the passenger inside the bus tend to move outward due to what. किस कारण एक गतिमान बस के अंदर यात्री विपरीत दिशा में धकेले जाते हैं जब बस अचानक तेज मोड़ लेती है? घर्षण के कारण, सामान्य बल के कारण, जड़ता के कारण या फिर बल के कारण। निम्नलिखित में से ऐसा क्यों होता है कि जब एक गतिमान बस रहेगी उसको जब अचानक मोड़ेंगे तो जिस दिशा में मोड़ रहे उसके उल्टा दिशा में जो व्यक्ति झुक जाते हैं, इसका कारण क्या होता है, क्या इसका रीजन है? सबको ही करेंगे और बिल्कुल सही बताएंगे। तो इसका जो कारण है ना वो देखो इनर्शिया, जड़त्व, जड़ता, ठीक है, इनर्शिया, जड़त्व, जड़ता की वजह से जो है आपका ऐसा होता है। चलिए अगले सवाल पे बढ़ेंगे। अट्ठाईस नंबर सवाल जो कि आपका यहाँ पे दिया हुआ है देखो कि photosynthesis happens in presence of which of the following catalyst. निम्नलिखित में से किस उत्प्रेरक की उपस्थिति में प्रकाश संश्लेषण होता है? अंधेरा, हरे पत्तों, हरे पौधों की पत्ती में उपस्थित क्लोरोफिल, मृदा से जल या फिर कार्बन डाइऑक्साइड। निम्नलिखित में से कौन सा ऐसा है, कौन सा ऐसा उत्प्रेरक है जिसकी उपस्थिति में प्रकाश संश्लेषण होता है? सभी लोग को करना है, बिल्कुल सही बताना है। अगर आपने अभी तक भी क्लास को लाइक नहीं किया तो सभी लाइक बटन प्रेस करिए जल्दी से, उसके साथ साथ सभी जल्दी से शेयर करेंगे और जिन्होंने अभी तक भी चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है वो सभी सब्सक्राइब करके जल्दी से बेल आइकन को ऑल पे जरूर सेट कर दीजिएगा ताकि जो भी क्लास है जो उसकी अपडेट आपको सबसे पहले मिल पाए। तो देखो उत्प्रेरक की किस बताना है कि किस उत्प्रेरक की उपस्थिति में जो प्रकाश संश्लेषण होता है, तो वो है देखो आपका हरे पौधों की पत्तियों में उपस्थित क्लोरोफिल। ऐसे तो सारे जरूरी हैं, अंधेरा का जरूरत नहीं है, ऐसे तो सारे जरूरी हैं ये सभी, लेकिन ये उत्प्रेरक नहीं है, ठीक है। चलिए अगले सवाल पे बढ़ेंगे, नेक्स्ट क्वेश्चन पे जो कि आपका देखो उनतीस नंबर कि the value of gravitational acceleration is, गुरुत्वीय त्वरण का मान होता है 9.8 metre per second square, 8.7 metre per second square, 8.9 metre per second square या फिर 7.8 मीटर पर सेकंड स्क्वायर। निम्नलिखित में से गुरुत्वीय त्वरण का जो है मान कितना होता है? क्या होगा राइट आंसर? सभी लोग करोगे, जल्दी से बताओगे, सबने पढ़ रखी है लगभग लगभग, सबको बताने की कोशिश करने की जो गुरुत्वीय त्वरण है उसका मान कितना होता है। तो गुरुत्वीय त्वरण का जो मान है यह देखो 9.8 मीटर पर सेकंड स्क्वायर होता है। चलिए अगले सवाल पे बढ़ेंगे। 30 नंबर सवाल दिया हुआ है देखो आपका, the main constituent of cell wall is, कोशिका भित्ति का मुख्य घटक है सेलुलोज, प्लास्टिड या फिर आपकी दिया हुआ है देखने में कोशिकावरण या फिर नेक्स्ट में आपका स्ट्रोमा। कोशिका भित्ति का मुख्य घटक क्या है? क्या होगा आंसर? सभी लोग करेंगे, बिल्कुल से बताएंगे। चलिए बताइए जल्दी से क्या होगा, कोशिका भित्ति का जो है मुख्य घटक क्या होता है? तो जो कोशिका भित्ति है इसका जो मुख्य घटक है यह देखो सेलुलोज होता है। क्या हो गया राइट आंसर? तो ऑप्शन ए सेलुलोज हो गया सभी का। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन में बढ़ेंगे अगले सवाल पे जो कि है आपका यहाँ पे देखो इकतीस नंबर सवाल आपको दिया हुआ है। ये क्वेश्चन है आपका देखो यहाँ पे, stars are visible to us because, तारे हमें इसलिए दिखते हैं क्योंकि तारे, क्या कारण है तारों का हमें दिखने का? पृथ्वी की ओर चल रहे होते हैं, बहुत दूर होते हैं, अपनी रोशनी स्वयं उत्सर्जित करते हैं या फिर सूरज की रोशनी को परावर्तित करते हैं। तारे हमें क्यों दिखाई देते हैं, इसका कारण क्या है? सभी को करना है, बिल्कुल सही बताना है, मिस्टेक नहीं करिएगा। बताइए जल्दी से, जो तारे हैं वो हमें क्यों दिखाई देते हैं, क्या इसका कारण है? तो जो तारे हैं वह हमें दिखते हैं क्योंकि देखो अपनी रोशनी वह स्वयं उत्सर्जित करते हैं। क्या हो गया राइट आंसर? तो ऑप्शन सी हो गया सभी का। चलिए अगले सवाल पे बढ़ेंगे, बत्तीस नंबर सवाल पे जो कि आपका देखो कि H one N one virus spreads which disease. H one N वन विषाणु किस बीमारी को फैलाता है? कोविड, एड्स, तपेदिक या फिर स्वाइन फ्लू। निम्नलिखित में से जो एच वन एन वन विषाणु है ना, वह किस किस बीमारी को फैलाता है? एच वन एन वन वायरस के कारण जो है, एच वन एन वन विषाणु के कारण जो है कौन सी बीमारी होती है? चलिए सब कोई करेंगे, बिल्कुल सही बताएंगे, देर मत कीजिएगा। तो एच वन एन वन विषाणु जो है, इससे देखो जो रोग होता है वो है आपका स्वाइन फ्लू। क्या होगा राइट आंसर? तो ऑप्शन डी। चलिए अगले सवाल पे बढ़ेंगे। आपका तैंतीस नंबर सवाल यहाँ पे है, देखो कि heavy drinking of alcohol attacks which body part. अत्यधिक शराब का सेवन शरीर के किस अंग को प्रभावित करता है? कान, नेत्र, यकृत या फिर पांव। बताना है कि जब अत्यधिक शराब का सेवन करते हैं तो ऐसा करने पर शरीर के किस अंग को जो है प्रभाव होता है, किस कौन सा अंग जो है प्रभावित होता है। तो देखिए जब भी अत्यधिक शराब का सेवन होता है तो इससे जो हमारा लीवर, हमारा यकृत जो है प्रभावित होता है। हो गया सभी का। चलिए अगले सवाल पे बढ़ेंगे। चौंतीस नंबर सवाल जो है यह दिया हुआ है, देखो कि solar eclipse will take place when, सूर्य ग्रहण के समय होता है। चांद जब धरती और सूर्य के मध्य आ जाता है, सूर्य और चांद, सूर्य जो है चांद और धरती के मध्य आता है, चांद सूर्य और धरती के मध्य आता है, या फिर इनमें से कोई नहीं। कब जो है सूर्य ग्रहण घटित होता है? क्या होगा राइट आंसर? सभी लोग करेंगे और बिल्कुल सही बताएंगे। चलिए बताइए जल्दी से, जो सूर्य ग्रहण है यह कब घटित होता है? क्या होगा आंसर? सभी को करना है, जल्दी से कीजिएगा। चलिए बताइए यहाँ पे क्या होगा आंसर, सबको को करना है, जल्दी से बताइए। तो जो सूर्य ग्रहण है यह कब घटित होता है? तो यह देखो घटित तब होता है जब चांद जो है सूर्य और धरती के मध्य आ जाए। क्या होगा राइट आंसर? तो ऑप्शन सी, जब चांद सूर्य और धरती के मध्य आ जाता है, वो सूर्य की रोशनी को धरती पे आने से रोकता है, तब जो है सूर्य ग्रहण, तब जो है आपका सूर्य ग्रहण घटित होता है। चलिए अब जो है आज का लास्ट क्वेश्चन रहेगा आपका पैंतीस नंबर सवाल है, देखो कि when an electron is added into any substances then it becomes, जब एक इलेक्ट्रॉन किसी पदार्थ में जोड़ा जाता है तो वह हो जाता है ऋणात्मक आवेश, तटस्थ, रेडियो सक्रिय, या फिर दिया हुआ है देखो आपका यहाँ पे धनात्मक आवेश। क्या होगा आंसर? सबको करना है, ठीक है। लास्ट क्वेश्चन है, अंत भला तो सब भला, सभी लोग सही करेंगे। लास्ट क्वेश्चन जाएगा सही तो समझना कि पूरा एग्जाम सही जाने वाला है। सबको बताओ क्या होगा यहाँ पे, ठीक है। तो ये क्वेश्चन जो है आज का आपका होमवर्क रहेगा, ठीक है। इसका आंसर जो है आप सब होमवर्क में बताओगे, सबको कमेंट करना और अपना अपना आंसर बताना। कमेंट बॉक्स में अभी जाओ, जाकर वहां पे कमेंट करो और बताओ कि इसका आंसर क्या होगा, ठीक है। कमेंट बॉक्स में आपको जो है आंसर करना है। आज एक बजे जो है क्लास करवाया था विटामिन से संबंधित महत्वपूर्ण प्रश्नों का, जो कि बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है। अगर आपने अभी तक अटेंड नहीं किया तो यहाँ पे लिंक दिया हुआ अभी मिल जाएगा, अभी लिंक आया होगा, उस पर जाकर क्लिक करके देख सकते हो आज की क्लास को, ठीक है। तो चलिए ऑल ऑफ यू बाय, मिलेंगे आपसे सीधा कल दोपहर एक बजे जब आएगी हमारी इंडियन आर्मी की जी के जीएस की class. All of you bye, मिलेंगे आपसे सीधा कल दोपहर एक बजे। जाते जाते सभी क्लास को लाइक कर देंगे, शेयर कर देंगे, जिन्होंने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है वो सभी जल्दी सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑल पे जो है सेट करेंगे, ठीक है। तो चलिए ऑल ऑफ यू बाय, मिलते हैं आपसे सीधा अब कल दोपहर एक बजे। जय हिंद, जय Bharat, have a good night. मिलूंगा आपसे सीधा कल दोपहर एक बजे। गुड नाइट, स्वीट ड्रीम्स। मिलते हैं आपसे सीधा कल दोपहर एक बजे। जय हिंद, जय भारत।